दोस्तों COVID-19 के वक्त में हमने बहुत मुश्किल से टाइम पास किया होगा, किसी ने बहुत अच्छे से टाइम पास किया होगा, क्योंकि उसको बाहर इतनी जादा घूमने की आदत होगी नहीं और वो घर में गेम वेम खेल के टाइम पास कर लेता होगा, कई उने वर्क फ्रो वेट के टाइम पास नहीं किया उसने इस खाली टाइम में अपने लिए एक प्लेन बना डाला वो भी फोर सीटर प्लेन जिसको कम्प्लीट करने के बाद में आज के वक्त में वो यूरोप घूम रहें अपनी फैमली के साथ में उसी प्लेन के अंदर और यह ऐसे वैसे बंदे नहीं है यह MLAV थर्मा कशन के सन है तो यह तो यह काम कर सकते हैं इन्होंने करीबन तेड़ करोड रुपे लगाए हैं इस प्लेन को तैयार करने में और करीबन पंदरा सो घंटे जो की COVID-19 के वक्त में घर में लोगडाउन हो रखेते लोग तो उस टाइम में पूरा उस टा पेलेट का लाइसेंस भी था और अब जाके इन्होंने अपने लिए ही फोर सीटर प्लेन बना के अब अपनी फैमिली के साथ में काफी सस्ते में एक से दूसरी कंट्री चले जाते हैं यूरोप के अंदर और ये यूके के अंदर रहते हैं प्लेन बना लेते तो ऐसा यहां पर हो नहीं सकता क्योंकि अगर आपने प्लेन बना भी लिया इंडिया के अंदर और कोशिश भी करते हो अगर उसको उड़ाने की तो काफी सारी सजाएं आप पर लग सकती हैं क्योंकि यूपी के ही अंदर एक बंदे ने एक हेलिकॉप्टर बनाया था और वो सिर्फ उसने 20 उड़ा के देखा था तब ही वहां पर पुलिस और एयर फोर्स पहुंच गई थी कि ये किसने क्या बड़ी सी चीज उड़ा डालिये तो फिलाल के लिए क्योंकि यूके के अंदर रह रह रहे हैं तो ये काम ये बड़े आराम से कर सकते हैं लेकिन इंडिया के अंदर ये आ और सीटर प्लेन के साथ में सो फाइनली दोस्तों गूगल का स्ट्रीट व्यू अब इंडिया के अंदर भी आ चुका है ये छे साल से बैन था इंडिया के अंदर पहले चला करता था लेकिन इसको बैन कर दिया गया था सिक्योर्टी रिजर्ट की वज़े से लेकिन अब फा लेकिन उनकी गलिया उनके नजार एकिस तरीके का विउ मिलता है वहां पर उस तरीके की चीज़े आप देख सकते हो बाहर की कं20 के अंदर तो ये चलते थे तो इस तरीके की चीज़े भी COVID के वक्त में टाइम पास करने के लिए करीती है और इसी के साथ-साथ Google Map के अंदर आप 3D aerial view भी ले सकते हो famous landmarks के जैसे की कुतम मिनार हो गया या भार की country के हो गए तो उस तरीके की चीज़ों को अब aerial view से भी देख सकते हो कि किस तरीके के लगते हैं दोस्तों यूरोप की दो सबसे बड़ी satellite internet company OneWeb और Utelset ने अब एक दूसरे के साथ में partnership कर लिए क्योंकि उनका जो दुश्मन है उनका जो competitor है Starlink वो एक next level पे गया हुआ है तो इन दोनों को अब एक साथ partnership करनी पड़ी Starlink के साथ में टकर लेने के लिए और OneWeb के साथ में एक और situation है कि उनके पास में इतनी जादा funding नहीं थी पहले क्योंकि 2020 में इनोंने bankruptcy भी फाइल कर दी थी तो जिसके बाद में UK government और मित्तल भारती ने मिलकर 45% stack इसके खरीद लिये थे 500-500 million दोनों नहीं दिये थे इसकी bank करपसी को बचाने के लिए इस company को बचाने के लिए लेकिन उसके बाद में फिर इनके साथ में एक और problem आगी कि Russia ने का हम तुमारी satellite लाँच नहीं करते क्योंकि यहाँ पर UK ने इसके stacks खरीद लिये है मतलब कि वो military base कुछ काम कर सकता है इन satellites के जड़िये तो यह satellites हम तो launch नहीं होने देंगे क्योंकि यहाँ पर military भी इसका use कर सकती है और जिसका risk हमारे लिए है क्योंकि Russia versus Western तो चली रही है fight काफी सालों से तो जिसकी वये से अब इन दोनों ने partnership करिये और वैसे भी कई सारी space agencies आवा चुकी है जो कि दूसरे देशों की दूसरे लोगों की satellites बगेरा space में पहुंचा देती है वो भी सस्ते में दोस्तों आपको मालूम है कि flight attendant air hostess को सबसे जादा दिकत किस चीज से होती है passengers की पानी से वो दरसल कई सारे ऐसे passengers को handle करती है जो कि दो लिटर की bottle एक लिटर की bottle पकड़ा देता है कि यह मुझे भरके दे दो और उनको भरके देना पड़ता है जबकि passengers को यह पता होना चाहि जिसकी वज़े से वो अगर एक कप पानी ले ले तो भी गुजारा हो जाएगा दो कप ले ले तो भी गुजारा हो जाता है लेकिन कई सारे passenger पूरी पूरी बोतल ही पकड़ा देते हैं कि यह मुझे को भरके दे तो ताकि मैं पूरी की पूरी flight में पीता रहूं और और है तो पीलो और बच रहा है तो अपनी बोटल में भी डाल सकते हो क्योंकि लिम्टिड पानी होता है उस कुछ घंटों की flight के अंदर दोस्तों अभी तीन दिन पहले ही चाइना ने अपने टियंग गॉंग स्पेस स्टेशन का सेकिंड मॉड्यूल लॉंच किया था जो की मालूम नहीं यह समुद्र पर भी गिर सकती है किसी सिटी के ऊपर भी गिर सकती है लेकिन नए मालूम मतलब यही है बस चाइना वालों का कि ट्यंग ओंग स्पेस स्टेशन का सेकिंड मॉड्यूल पहुंच चुक है उसकी खुश्या मन रही है लेकिन यह भी धरती पर आने हो सकता है चाइना पर इंडिया पर गिर सकता है और यह गिर सकता है और यह गिरेगा 21 अंडाजास तब मालूम इसक आ composed अक्पर गिरेका फिर भी इसका 20 से 40% हिस्सा जरूर हिट करने वाला है धर्ती पर और यहीं पर तो एक वीडियो काफी सदा वायरल हो रही है जहां पर एक बंदा अपने बुल के साथ में बास्केट बॉल खेल रहा है और वो भी उसको हाम नहीं पहुचा रहा है वो बास्केट बॉल पे हिट क खेलते हैं यह लग है